यह देखे गाइज यम्मी टेस्टी प्याज का पाउडर जो कि आप बहुत आसानी से बना सकते हैं घर पर ही मार्केट से भी अच्छा स्वादवाला और्गेनिक तरीके से जो इसमें केमिकल फ्री होगा तो देखिए कैसी यह हमने बनाया है चले देखते हैं यह देखिए दस कि हमें क्या करना है तो यह हमने प्याज के छिलके लिए उतार और इसमें जो आखें होती है उपर की वह भी हम कट करके निकाल देंगे इस तरह से तो देखिए हम अपना इसको ऐसे पाउडर बनाएं कि आप धूप में भी रखने की जरूरत नहीं होगी पस पंके में ही सू प्रोसी में दरदरा ग्राइंड किया था पस वही प्रोसेस करना है कि हम लाग प्याज को थोड़ा सा भारी चॉप करेंगे जिसकी वज़ए से यह फैन में ही सूप जाएगा यह देख सकते हैं इस तरह से हम इसको कर लिया है चौप इनने बारी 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 तो अब सी तरह से हम साले कर लेंगे तो गार द सी तरह से दीकर मोट होते हैं तो आप जल्दी सूपते लें इस वज़ए से बारी कम करेंगे जब यह फैन में भी सूप जाएगा बहुत अच्छे से बहुत आसानी से तो एले इस में एक से लिक पिशा हम पतला पॉड़ा सम यह था तो हम इसे फैन में ही रखेंगे अगर आप दे में बनाते हैं तो आप दूप में भी रख सकते हैं अगर जिसके आप दूप नहीं होती है तो जरूर यह करे काम कि फैन में रखकर ही यह पावडर बन सकता है तो यह देख सकते हैं हम इसी तरह से पतला पतला अपना फैन में ब नहीं हुआ है थोड़ा सा नम है इसमें दूसरे दिन में सुबा देखा तो यह ड्राइव हो चुका था मगर इतना नम है कि इसमें अकर हम इसे ग्राइंड करते हैं तो यह पाउडर नहीं बनेगा तो क्या करना है मैं इस तरह की हैवी बोटम की ले लेंगे कड़ाई फ्लेम करेंगे बिल्कुल धीमा लो फ्लेम और उस पर थोड़ा सा हम इसे भून देंगे उससे क्या होगा जो थोड़ा बहुत मॉश्यर है वह भी उड़ जाएगा और यह क्रिश्पी हो जाएगा क्रिश्पी होने के वज़ए सिए ग्राइंडर में जल्दी से ग्राइंड हो अगीला ने तो देखिए ओवर नाइट हमने इसको रख दिया था फैन में और हमने दूप नहीं दिखाई है और इसको हम ड्राय रोस्ट कर लेंगे तो देखिए इस तरह से तो यो गाइस यह हमारा ड्राय रोस्ट हो चुका है मंगर अभी हमारे जो कड़ाई है वो हैभी इसको हम ऐसे ही अपने कड़ाई में पड़ा रहने देंगे जिससे कि ठंडा हो जाएगा और थोड़ी सी जो कमी होगी वो भी क्रस्पी हो जाएगी तो देखिए ग्राइंडर में डालकर हमने ग्राइंड कर लिया है अच्छे से हो चुका था तो यह देख सकते हैं गाइस तो देखिये आप ग्राइंड हम चांद कर लिया है तो यह देखिए जो हम चांद लिया है यह जने अप चाहने हैं आप पाउडर बन कर तयार और यह घराब भी नहीं होन्यवाला है बस इनकी को चीजों का ध्यान रखना है कि गीली स्पून को ना इस fır На स्माड़ी दिया है करें और है अच्छे से सूखा powder बना करें एक है यह market इस्टाईल market का पौडर जो आ था उसमें chemicals होते हैं ये घर का बना हुआ तो इसमें chemicals नहीं होते हैं तो यह बहुत ज्यादा healthful होता है तो अगर हमारे यचे अच्छी लगगी हो तो Like स्क्राइब एड सेयर